Hello friends, welcome to our YouTube channel HGSTUDYBOX। इस वीडियो के माध्यम से आपको केमिस्ट्री के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर देखने को मिलेंगे जो आपके GIC lecturer exam PGT TGT के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे और जिन भी एग्ज़ाम में केमिस्ट्री या साइंस का पोर्शन पूछा जाता है उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। तो पूरा वीडियो देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस गैस का उपयोग बैक्टीरिया को मारने के लिए किया जाता है? ए ऑप्शन है क्लोरीन, बी ऑप्शन है नाइट्रोजन, सी ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, क्लोरीन गैस का उपयोग बैक्टीरिया को मारने के लिए किया जाता है। क्लोरीन के और भी अगर कार्य पूछ ली जाए तो वो कौन-कौन से होते हैं? क्लोरीन का उपयोग सोने तथा प्लेटिनम के निष्कर्षण में भी होता है। क्लोरीन को ऑक्सीम्यूटेरिक अम्ल भी कहा जाता है, ऑक्सीम्यूटेरिक अम्ल भी कहा जाता है। क्लोरीन से अनेक यौगिक बनते हैं, bleaching powder, chloroform, carbon tetrachloride, अश्रु गैस या क्लोरोएसीटोफिनोन और फॉस्फीन गैस आदि क्लोरीन के मिक्सचर से ही बनती हैं। यूरिया में अगर इसके ऑप्शन की बात करें तो यूरिया में 46% नाइट्रोजन होता है और नाइट्रोजन वायुमंडल में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, 78%। कोयला जलने से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। तो एक क्वेश्चन से बहुत सारे क्वेश्चन आपको बता दिए जो आप नोट कर सकते हैं। नोट नहीं करना है तो दो बार आप वीडियो देख लीजिएगा, आपको याद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हड्डियों और दांतों का मुख्य संगठक क्या है? ए ऑप्शन है कैल्शियम बाइकार्बोनेट, बी ऑप्शन है कैल्शियम मैग्नीशियम, सी ऑप्शन है कैल्शियम नाइट्रेट, डी ऑप्शन है कैल्शियम फॉस्फेट। तो इसका जो डी ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हड्डियों और दांतों का मुख्य संगठन कैल्शियम फॉस्फेट होता है। कैल्शियम फॉस्फेट हड्डियों और दांतों का मुख्य संगठक है। दांत वास्तव में टाई कैल्शियम फॉस्फेट या C A three P O four whole twice का बना होता है। मनुष्य के शरीर में सबसे अधिक मात्रा में धातु सी ए या कार्बन के रूप में पाया जाता है। शरीर का सबसे मजबूत भाग दांत का इनेमल होता है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, इसे याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड होता है। ए ऑप्शन है क्षारीय ऑक्साइड, बी ऑप्शन है उदासीन ऑक्साइड, सी ऑप्शन है उभयधर्मी ऑक्साइड, डी ऑप्शन है अम्ल ऑक्साइड। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सी ऑप्शन, एल्यूमिनियम ऑक्साइड उभयधर्मी ऑक्साइड होता है। एल्यूमिनियम ऑक्साइड उभयधर्मी ऑक्साइड है। एल्यूमिनियम ऑक्साइड का गुण क्षारीय एवं अम्लीय दोनों है, इसलिए इसे एम्फोटेरिक या उभयधर्मी पदार्थ कहा जाता है। जब क्षारक को अम्लीय विलयन में मिलाया जाता है तो विलयन का पीएच मान बढ़ जाता है, लेकिन अम्ल को क्षारीय विलयन में मिलाने पर पीएच मान घट जाता है। दूध के किण्वन द्वारा दही बनाने में लैक्टिक अम्ल का प्रयोग होता है। तो ये सारे क्वेश्चन हमने आपको बता दिए, तो इसका सही आंसर होगा सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी में निम्न में से किसकी शून्य इलेक्ट्रॉन बंधुता या एफिनिटी होती है? ए ऑप्शन है रेडियम, बी ऑप्शन है ऑक्सीजन, सी ऑप्शन है नाइट्रोजन, डी ऑप्शन है रेडॉन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी ऑप्शन। आवर्त सारणी में रेडॉन की शून्य इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है। तत्व के परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन जोड़कर ऋणात्मक आयन बनाने में जितनी ऊर्जा बाहर निकलती है उसे इलेक्ट्रॉन बंधुता कहते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन तो यही बना था कि आवर्त सारणी में शून्य इलेक्ट्रॉन बंधुता या एफिनिटी किसकी होती है, तो ज़ीरो एफिनिटी जो होती है वो रेडॉन की होती है। और इलेक्ट्रॉन बंधुता होता क्या है, तो तत्व के परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन जोड़कर ऋणात्मक आयन बनाने में जितनी ऊर्जा बाहर निकलती है उसे इलेक्ट्रॉन बंधुता कहते हैं। ठीक है, नाइट्रोजन कमरे के ताप पर अक्रिय है। उच्च ताप पर यह हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से क्रिया करके क्रमशः हाइड्रोक्स हाइड्राइड और ऑक्साइड बनाती है। यदि पृथ्वी पर उपस्थित सभी वनस्पतियों को नष्ट कर दिया जाए तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति के कारण पृथ्वी पर जीव लुप्त हो जाएंगे। ऑक्सीजन अनुचुंबकीय प्रकृति की होती है। अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी में सबसे हल्का धातु है। ए ऑप्शन है लिथियम, बी ऑप्शन है प्लैटिनम, सी ऑप्शन है मैग्नीशियम, डी ऑप्शन है एल्यूमिनियम। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लिथियम। आवर्त सारणी में सबसे हल्का जो होता है वो लिथियम होता है और लिथियम का उपयोग जो है मोबाइल की बैटरी में किया जाता है। और सबसे भारी धातु अगर पूछ ली जाए तो वो होती है ऑस्मियम। अब इसमें ऑप्शन दिया प्लेटिनम, तो प्लेटिनम को सफ़ेद सोना या वाइट गोल्ड भी कहा जाता है। पीटी को एडम्स कैटालिस्ट कहा जाता है। ठीक है, वह धातु जो क्रियाशील नहीं है नोबेल धातु कहलाती है। कुल नौ नोबेल धातु हैं जिसमें से ruthenium, rhodium, palladium, silver, osmium, iridium, platinum, copper एवं गोल्ड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड, उभयधर्मी ऑक्साइड होती हैं। अगला क्वेश्चन है, सोडियम को किसमें रखकर संचित किया जाता है? ये तो बहुत बेसिक क्वेश्चन है, अगर आपने ट्वेल्थ क्लास में प्रैक्टिकल किए हैं तो सबसे पहले सोडियम एक्सट्रेट का ही प्रैक्टिकल कराया जाता है। तो सोडियम को मिट्टी के तेल में संरक्षित किया जाता है क्योंकि ये नमी के संपर्क में आते ही इसमें आग लगने लगती है। सोडियम को मिट्टी के तेल में रखकर संचित किया जाता है। लिथियम को केरोसिन में नहीं रखा जाता क्योंकि इसका घनत्व केरोसिन तेल से कम होता है और ये केरोसिन तेल के ऊपर तैरता है। हाइड्रोजन का उपयोग बहुसंतृप्त वनस्पति तेलों जैसे सोयाबीन, बिनौला तेल के हाइड्रोजनीकरण द्वारा वनस्पति वसा के उत्पादन में होता है।
चार डिग्री सेंटीग्रेड पर जल का घनत्व अधिकतम तथा आयतन न्यूनतम होता है। जल का पीएच मान सात होता है, तो ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अधातु के ऑक्साइड प्रायः होते हैं क्षारीय, अम्लीय, उदासीन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अधातु के ऑक्साइड प्रायः अम्लीय होते हैं, जैसे कि C O two, S O two, P two O five and N O two. धातु के ऑक्साइड प्रायः क्षारीय होते हैं। अगर अधातु के ऑक्साइड पूछे जाएंगे तो अम्लीय होंगे, धातु के ऑक्साइड पूछे जाएंगे तो क्षारीय होंगे। N A O two, C A O, M G O, ठीक है, इनके एग्जाम्पल हो जाएंगे। क्षारक आध अधात्विक ऑक्साइड से अभिक्रिया करते हैं और उन्हें उदासीन कहते हैं। जैसे कि जब नींबू के रस में बेकिंग सोडा मिलाया जाता है तो तीव्र अभिक्रिया के साथ बुलबुलों के रूप में सी ओ टू गैस उत्पन्न होती है। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन का आविष्कार किसने किया था? तो ये तो सभी को पता होगा कि हाइड्रोजन का आविष्कार कैवेंडिश ने किया था। पर हाइड्रोजन से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं जो आपको पता होना जरूरी है। हाइड्रोजन का आविष्कार कैवेंडिश ने सत्रह सौ छियासठ में किया था और ब्रह्मांड में एच टू सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, वन एच वन जिसे प्रोटियम कहा जाता है, वन एच टू जिसे ड्यूटेरियम कहा जाता है, वन एच थ्री जिसे ट्राइटे ट्राइटेटियम कहा जाता है। ठीक है, अब इसमें ऑक्सीजन की बात हो रही है प्रीस्टली की। तो ऑक्सीजन का आविष्कार प्रीस्टली ने सत्रह सौ बहत्तर से चौहत्तर के बीच में किया था। रेडियम की खोज मैडम क्यूरी ने की थी अट्ठारह सौ अट्ठानवे में। बॉयल द्वारा गैसीय नियम का प्रतिपादन किया गया था। तो जितने भी ऑप्शन थे सबसे हमने रिलेटेड आपको न्यूज़ बता दी है। अगला क्वेश्चन है, तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु है। तो तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु ब्रोमीन होती है। ब्रोमीन एक लाल भूरा द्रव है। इसका परमाणु संख्या पैंतीस तथा द्रव्यमान संख्या अस्सी है। सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व फ्लोरीन होता है। सी ऑप्शन में फ्लोरीन दिया गया है, तो ये विद्युत ऋणात्मकता इसकी सबसे ज़्यादा होती है, ये एलिमेंट होता है। तरल अवस्था में पाई जाने वाली धातु पारा होती है। सबसे अधिक क्रियाशील धातु फ्लोरीन होती है। सबसे अधिक क्रियाशील धातु सीजियम होती है। तो ये सारे क्वेश्चन याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति में पाए जाने वाला सबसे भारी तत्व है। ए ऑप्शन है एल्यूमिनियम, बी ऑप्शन है आयरन, सी ऑप्शन है सिलिकॉन, डी ऑप्शन है यूरेनियम। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा डी ऑप्शन। प्रकृति में सबसे भारी पाए जाने वाला तत्व यूरेनियम होता है। ठीक है, एल्यूमिनियम कार्बाइड मेथेनाइड नाम से जाना जाता है, जो जल में अवक्रिया करके मीथेन गैस बनाता है। आयरन की अधिकता से सिड्रोसिस नामक बीमारी हो जाती है। अगर आयरन की अधिकता हो जाएगी तो कौन सी बीमारी हो जाएगी? सिड्रोसिस नामक बीमारी हो जाती है। यूरेनियम का उपयोग अवैध नाभिकीय विस्फोटक के निर्माण में किया जाता है। यूरेनियम का उपयोग कहाँ किया जाता है? अवैध नाभिकीय विस्फोटक के रूप में, निर्माण के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो ये थे टॉप टेन क्वेश्चन जो कि डिस्क्रिप्शन के साथ थे। आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और इसमें क्वेश्चन जो बताए गए हैं वो भी आपको अच्छे लगे होंगे। कोई आपका ओपिनियन है, सजेशन है, क्वेरी है, आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए।